हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आलोक मुखर्जी। मेरे को पास बहुत कमेंट्स आता है हिंदी में वीडियो बनाने के लिए, तो ये वीडियो में देखिए सबसे सिंपल और इजी तरीका एक two way six D B crossover network बनाने का। ये network दो सौ वाट तक पावर ले सकता है। पहले हम एक two way six D B network का बेसिक सर्किट डायग्राम ड्रॉ करेंगे। ये है two way six D B network के सर्किट डायग्राम। Crossover network बनाने के लिए पांच आइटम का वैल्यू चाहिए। Number one crossover frequency, number two speaker impedance, that is D C resistance of the voice coil, number three inductor value, number four capacitor value and number five power handling capacity. Power बढ़ाने के लिए इंडक्टर का वायर गेज और कैपेसिटर का वोल्टेज कैपेसिटी बढ़ाना पड़ता है। Crossover फ्रीक्वेंसी डिपेंड करता है वूफर और ट्वीटर के रिस्पांस पर। अभी हम जो क्रॉसओवर बनाएंगे इसके लिए स्पीकर इम्पीडेंस है एट ओम्स और क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी मान लिया four thousand two hundred hertz. Capacitor और इंडक्टर का वैल्यू निकलने के लिए एक इक्वेशन से कैलकुलेट करना पड़ता है। आप स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं कैसे सी और एल का वैल्यू कैलकुलेट किया जाता है। हमें चाहिए एक three inch into four inch fibre board, एक four point seven microfarad two fifty volt non polar capacitor, एक inductor coil point three M H का, एक twenty two ohms ten watt resistor और कुछ tag on tag and eyelet.
अभी एक वन इंच डायमीटर पाइप से थ्री फोर्थ इंच लेंथ का एक पीस कट लेंगे। inductor कॉयल बनाने के लिए बाईस S W G enamel copper wire का यूज़ करेंगे। एक टू इंच बोल्ट पर दो वॉशर का बीच में थ्री फोर्थ इंच पाइप का टुकड़े को फिट कर दिया गया। अब एक सौ बीस टर्न्स वाइंडिंग करने के बाद कॉयल को वॉशर का बीच से खोलकर कॉयल सावधानी से निकालना पड़ेगा। केबल बाइंडर से कॉयल को अच्छा से बांध दिया। तार और केबल बाइंडर को काटने का बाद कॉयल अभी रेडी हो गया। अभी कॉयल एंड्स को स्क्रैप करके डिजिटल एल सी आर मीटर से वैल्यू मेजर करना पड़ेगा।
इंडक्टर वैल्यू आ रहा है पॉइंट थ्री थ्री सेवन पर, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा है। आठ दस टर्न खोलने से रिक्वायर्ड वैल्यू पर आ जाएगा। अभी फाइबर बोर्ड के साइज़ में पेपर के ऊपर एक आउटलाइन ड्रॉ किया। कंपोनेंट पोजीशन ठीक से देखकर लेआउट प्लान ड्रॉ किया। अभी सर्किट डायग्राम का बराबर कनेक्शन डायग्राम रेडी कर लिया गया है। फाइबर बोर्ड का ऊपर टैग और आईलेट लगाने के लिए पोजीशन मार्किंग किया और ड्रिल होल कर लिया। कनेक्शन डायग्राम को सामने रखकर सब कंपोनेंट को कनेक्ट किया गया।
कनेक्टिंग टर्मिनल्स को मार्किंग करने का बाद ये क्रॉसओवर बोर्ड अभी रेडी हो गया। अभी क्रॉसओवर बोर्ड टेस्टिंग करने के लिए एम्पलीफायर आउटपुट से जो पॉजिटिव एंड है वो इनपुट पर लगाया गया और नेगेटिव एंड जो है वो कॉमन पॉइंट में कनेक्ट किया गया है। ऊपर पॉजिटिव से डब्ल्यू पर और ट्विटर पॉजिटिव से टी पर कनेक्शन दिया और एम्पलीफायर को ऑन किया गया।